तो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते प्यारे दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों अगर आप भी Saudi में रहते हैं और आप भी Saudi में अपनी family को बुलाना चाहते हैं, जैसा आप लोग को पता है कि मैंने अपनी family को Saudi Arabia में बुला के रखा है, तो आज की इस video में आप लोग को बताऊंगा कि आपकी कम से कम सैलरी कितना होना चाहिए और कितना खर्च लगता है और कम से कम आपका जो महीने का खर्च है वो कितना आएगा और क्या-क्या यहाँ पर जो है आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो इन सारी चीज़ों को मैं आप लोग को बताऊंगा। तो सबसे पहली बात मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप Saudi Arabia में बुलाना चाहते हैं तो किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है यहाँ पे। तो वीज़ा निकालने का प्रोसेस और वीज़ा कैसे क्या करते हैं उसके बारे में तो मैं अपने video में बत, बता रखा हूँ, यानी मेरे चैनल पे उसकी वीडियो पड़ी है किस तरीके से वीज़ा निकालना और किस तरीके से वीएफएस का अपॉइंटमेंट लेना है। कोई खर्च नहीं लगते इसके। तो आप जो है आप भी अप्लाई कर सकते हैं, मेरे चैनल पे जा कर के वीडियो देख लीजिए और वहाँ से जो है अप्लाई कर दीजिए, तो वीज़ा भी आपको मिल जाएगा। और किस तरीके से अपॉइंटमेंट लेते हैं वीएफएस का, जो ऑफिस का खर्चा है वो भी नहीं लगता है, तो वो भी आपका नहीं लगेगा। तो खर्चा इन स-, इन दोनों चीज़ को छोड़ करके नॉर्मली जो खर्च आते हैं वो नॉर्मली खर्च आता है साढ़े चौदह हज़ार रुपये वीएफएस जो ऑफिस होती है उसका खर्च होता है, जिसमें चार हज़ार रुपये वो लोग लेते हैं आ, क्या नाम है इंश्योरेंस का, और दस हज़ार चार सौ ऐसे कुछ जो है दस साढ़े दस हज़ार के करीब जो है आपसे लेते हैं अपने ऑफिस का चार्ज, जिसमें वो जो है आपको वीज़ा भी प्रोवाइड करके देते हैं। यानी यहाँ से जब आप वीज़ा भेजते हैं तो वो मेन वीज़ा नहीं होता है, वो वीज़ा यहाँ से अप्रूव करा करके फिर वो देते हैं। तो साढ़े चौदह हज़ार रुपये उधर लगते हैं। और टिकट का जो खर्च है, टिकट का मान लीजिए जब मैं बुलाया था तब तो बहुत महंगा टिकट था, उन्नीस सौ छब्बीस रियाल के करीब। मैंने वीडियो भी बना के रखी है कि किस तरीके से टिकट निकाल सकते हैं, तो उसमें मैंने दिखाया है कि उन्नीस सौ छब्बीस रियाल के करीब जो है टिकट मुझे पड़ा था। तो अगर आप जब यहाँ पे बुलाएंगे, अभी अगर इस टाइम पे आप बुलाएंगे, यानी जब मदरसा चालू हो और जब आप टिकट फेयर देख लें कि टिकट की प्राइस जब नीचे हो, जब आप बुलाएंगे तो सात सौ आठ सौ रियाल तक यानी आपको जो है टिकट मिल जाएगा। यानी लगभग पंद्रह से बीस हज़ार के करीब आपको टिकट मिल जाएगा, पंद्रह हज़ार उधर, यानी तीस से पैंतीस हज़ार रुपये में आप जो है अपनी family को, एक आदमी को पर पर्सन एक आदमी को आप जो है यहाँ पे बुला सकते हैं। यहाँ आने के बाद में एक्सपेंस जो होते हैं दोस्तों वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप जब अकेले रहते हो तो कुछ भी खा लेते हो, या फिर जैसे मान लीजिए एक बार आपने बनाया, दो बार तीन बार खा लिया, लेकिन family के साथ में चीज़ें जो है ज़्यादा खर्च होती है। कुछ लोग सोचते हैं यार जैसे अकेले थे थोड़ा सा और बढ़ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, खर्चे बहुत ज़्यादा डबल से भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आपका ये मान के चलो कि मिनिमम खर्चा एक दिन का कम से कम बीस से पच्चीस रियाल है। मिनिमम खर्चा खाने की मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, कम से कम बीस से पच्चीस रियाल है। यानी कि महीने का कम से कम छः सौ से लेकर सात सौ के करीब जो है आपका खाने का खर्च आएगा। उसके बाद एक्स्ट्रा खर्चे आपके बहुत हो जाएंगे, क्योंकि जब family आप बुलाओगे तो कहीं घूमने जाओगे, कुछ भी करोगे, वो आपके ऊपर है आप कितना खर्च करते हो, आप पूरी सैलरी उड़ा देते हो या कितना बचाते हो, क्या करते हो, ये आपके ऊपर है। लेकिन मैं ये आपको कहूँगा कि यानी आप जब बुला रहे हो तो आप एक काम करो, जब आप मूड बना लो कि अब मुझे बुलाना है तो आप क्या करो कि जैसे ही आप मूड बनाओ उसमें आप सबसे पहला काम ये करो कि जिस दिन से आप मूड बनाओ 200, 300, 400 रियाल के करीब ऐसे जो है अपनी सैलरी से आप हटा करके रखने लगो साइड में। ये आपको जब आपकी family आएगी तो आपको बहुत काम में आएगा, क्योंकि जब यहाँ पर आने के बाद में आप सैलरी के सहारे पर रहते हो, मान लीजिए आपके पीछे family भी है, यानी आपके आपने अपने मान लीजिए वाइफ को बुला लिया, पीछे घर पे भी पैसे भेजने हैं, तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहीं इतना ज़्यादा खर्च हो जाएगा, आपको घर भेजने में बहुत दिक्कत होगी। तो जब आपके पास में एडवांस में कुछ पैसे पड़े रहेंगे तो आपको जो है दिक्कत नहीं होगी कि आपको घर पे भेजना भी रहेगा तो आप घर पे भेज भी पाएंगे और आपके पास कुछ पैसे पड़े रहेंगे। मान लीजिए कोई अर्जेंट पड़ जाता है, अच्छा मुझे अभी जो है थोड़ी सी ऐसी कुछ दिक्कत पड़ी जिसकी वजह से मुझे हॉस्पिटल जाना था, तो मैंने देखा कि चलो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चलते हैं क्योंकि वहाँ पे जो है इलाज फ्री हो जाता है। तो मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल में गया, तो जो भाई रियाद में रहते हैं उनको पता होगा कि रियाद में क्या नाम है, समेसी करके है, ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल ही है, क्या बोलते हैं, अजीजिया में यूटर्न लेकर के साइड में है। तो वहाँ मैं गया तो वहाँ पर मुझसे जो है मेरी वाइफ का इकामा मांगा गया। तो मैंने कहा इकामा तो नहीं है इनका। तो उसने कहा कि जियारा पे आई? मैंने कहा हाँ जियारा पे आई हैं। तो उसने कहा ऐसा है कि फ़ाइल का चार्ज सौ रियाल लगेगा और एक्स्ट्रा बहुत सारे खर्चे लगेंगे, ये सरकारी नहीं है, एक तरीके से आप आपके पास इकामा नहीं है तो आप समझो कि ये प्राइवेट के जैसा ही सारे चार्ज आपको देने पड़ेंगे, आपको हर चीज़ का फतूरा मिलेगा। तो मैंने कहा यार जब मुझे सारे चीज़ों के खर्चे देने ही हैं तो मैं इससे अच्छा प्राइवेट में ना दिखाऊं अच्छे डॉक्टर को। तो मैं वहाँ से लेके चला आया। उसके बाद में मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखा कि आप जो है अपॉइंटमेंट लेकर के अगर जाते सेहती से, तो उसके बाद में आप जब अपॉइंटमेंट लिए रहेंगे तो आपको यानी कि वहाँ पे दवा फ्री में मिल जाएगा। तो मैंने वैसा ही किया। मैंने मैंने जो है यहाँ पर मैं आपको लगा दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि मैंने अपॉइंटमेंट लिया और अपॉइंटमेंट लेने के बाद मैं जब वहाँ पे गया तो वहाँ मुझसे वही सेम सवाल, इनका इकामा दो। मैंने कहा इकामा नहीं है, ये मेरी वाइफ है, मेरा इनका पासपोर्ट है, मैंने इनको जियारा पे बुलाया। तो उन्होंने कहा ऐसा है पैसे लगेंगे। तो वहाँ सौ रियाल मांगा था, यहाँ पचास रियाल मांगा। मैंने कहा ठीक, मैं पचास रियाल देने तैयार हूँ। पचास रियाल और क्या क्या है, तो कहीं देखो दवा बाहर से लेना पड़ेगा, पचास रियाल मैं दे देती हूँ, यानी पचास रियाल आप दोगे तो यहाँ पर जो है मैं सारा चीज़ यानी कि लीगली होता है, ऐसा नहीं कि वो पचास रियाल अपने जेब में रखती हैं, उसका जो है फतूरा रसीद मिलता है, बाकायदा अपडेट करते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, पचास रियाल मैं दे देता हूँ। उसके बाद पचास रियाल देने के बाद में फाइल बनी, अंदर गया, फिर जो भी जांच आपकी होगी, ये चीज़ आप याद रखो, चाहे खून का जांच हो, ब्लड ब्लड टेस्ट हो, कोई भी टेस्ट हो, सबके अलग अलग चार्ज है। सौ रियाल, डेढ़ सौ रियाल, दो सौ रियाल, यानी सेम सेम प्राइवेट के जैसा आपका खर्च लगना है। तो अगर आप अपनी family बुला रहे हो तो आपके पास में पैसे होने चाहिए, क्योंकि देखो बीमारी ऐसी चीज़ है कभी भी किसी को भी आ सकती है, कुछ जो है मतलब कि कहा नहीं जा सकता है। तो आप पैसे अपने पास रखे रहिए, घूमना टहलना बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो मेन आपको जो है, जो मैंने बताया आपको करना क्या है, आप family बुला रहे हो तो सबसे पहले आप जो है अपने पास कुछ पैसे एडवांस में रख लीजिए, यानी कम से कम दो हज़ार रियाल आपके पास में एडवांस में पड़े होने चाहिए। उसके बाद आपकी सैलरी जो है, सैलरी ऐसी है कि अगर सत्रह सौ से ऊपर है तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि खर्च आपके इतने होंगे कि सात सौ आठ सौ रियाल, करीब सात सौ तो आप मान के चलो खाने पीने में चले जाएंगे। उसके ऊपर अगर रहेगा तो घूमना टहलना और बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ मान लो शॉपिंग करना, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप वीज़ा निकालना चाहते हैं या फिर वीज़ा से रिलेटेड कोई भी क्वेरी आपको है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, या फिर पिछली वीडियोस जो मैंने बनाई है वीज़ा से रिलेटेड, उसमें मैंने अपना मोबाइल नंबर रखा, यानी डाल रखा है, तो आप उस पर जो है मेरे मोबाइल नंबर पे व्हाट्सअप करके, व्हाट्सअप करिएगा, कॉल नहीं करिएगा। मैंने इंडिया का नंबर इसीलिए रखा है, कॉल नहीं करिएगा। तो उस पर व्हाट्सअप करेंगे तो मैं रिप्लाई करूंगा और जो भी आपकी क्वेरी होगी मैं इंशाअल्लाह उसको सॉल्व करूंगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।